गुलाब का मैंने जो पूरा हिंदुस्तान देखा और जो पूरा काफ़ी कंट्री में भी गया, हॉलैंड है, इजराइल है, इधर दुबई, काफ़ी जगह हमने देखा है। तो ये गुलाब में क्या हो रहा है कि गुलाब का इतिहास बड़ा निराला है। गुलाब हमारी पृथ्वी पर चार करोड़ साल पहले आया था और चार करोड़ साल पहले मतलब बहुत पुराना इतिहास है। और जो हमारे लोगों ने, हमारे जो पूर्वजों ने हमारे जो काम किया था, सन अठारह सौ पहले गुलाब की वैरायटी दुनिया में पच्चीस हज़ार के आसपास थी, वो धीरे धीरे विलुप्त हो रही हैं। आज सोलह हज़ार वैरायटी अवेलेबल है दुनिया में और India में केवल चार हज़ार वैरायटी अवेलेबल है, वो भी बेंगलोर में एक संस्था है उसके पास से, कुछ कलकत्ता में है। और गुलाब का जो जो नई नई वैरायटी आई, धीरे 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 लोगों में जागृति ना होने से उसको आगे लोग नहीं बढ़ा सके, वो विलुप्त हो गया। तो हमारे को उद्देश्य था कि कैसे जो वैरायटियाँ विलुप्त हो रही हैं तो वो वैरायटियाँ अपने खजुराहो में ला के लगाई जाए और उसको संरक्षित किया जाए। और इस बहाने जो खजुराहो टूरिस्ट प्लेस भी है, तो टूरिस्ट में यहाँ अगर टूरिस्ट आता है तो वो भी गुलाब उद्यान देखने आए और गुलाब उद्यान को देख के उसके प्रति भी गुलाब का एक प्रेम, क्योंकि गुलाब के बारे में लोग कहते हैं प्रेम का प्रतीक है, इसका इसका गौर से संबंध है। और जब से मानव में ने जन्म लिया तब से गुलाब का जन्म हुआ है, ऐसा लोग कहते हैं। तो इसी प्रयास में हमने अभी 2000 वैरायटी गुलाब की अपने गुलाब उद्यान में लगाई है। उसके सबसे बड़ी खास बात क्या है कि वो गुलाब बनाया किसने, उस ब्रीडर का नाम, किस सन में बना उस सन का नाम, साथ में वो किस कंट्री ने बनाया उसका उसका नाम और उसकी क्या विशेषता है। ये आपको हिंदुस्तान में अभी साइंटिफिक गुलाब उद्यान ऐसा नहीं मिलेगा। ऊटी में है, बेंगलोर में है, है गुलाब उद्यान, लेकिन साइंटिफिक गुलाब उद्यान ये हिंदुस्तान का पहला अभी विकसित कर रहे हैं, जिसमें कि इतना डिटेल पूरा किस कंट्री ने कब क्या किया, किस वैज्ञानिक, वो ख़त्म हो गए आज। आज हमारे जीवन में, आज बीच में नहीं है, लेकिन उन्होंने जो काम किया गुलाब में उनको लोग याद रखें, उनके बनाई हुई वैरायटी को अपन लोग ज़िंदा रखें। इस उद्देश्य से टूरिस्ट यहाँ आए, उसको एक नया स्पॉट मिले, वो देखे कि भी मंदिर के अलावा यहाँ गुलाब उद्यान भी है जिसको हमको देखना चाहिए। और उससे इसी उद्देश्य को लेकर हमने गुलाब उद्यान बनाया है।
हाँ, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम नागवेंद्र है, मैं खजुराहो से बोल रहा हूँ और आप इस समय हमारे परिवार के गार्डन में खड़े हुए हैं जिसका हमने रोज़ गार्डन नाम दिया हुआ है। हमारी पारिवारिक नर्सरी है जो पिछले 20 सालों से खजुराहो में उपस्थित है और इसके अंदर हम लोगों ने कई प्रकार के रिसर्च करके रखे हैं और उसमें से एक रिसर्च का हिस्सा है ये रोज़ गार्डन जो आप देख रहे हैं। इसको बनाने का उद्देश्य ये था कि पूरे विश्व में अमेरिकन रोज़ सोसाइटी है जो कि रोज़ेस को रजिस्टर्ड करती है। रोज़ेस हम एज अ हम एज अ भारतीय इतना समझते हैं कि गुलाब लाल, पीले, हरे गुलाबी होते हैं और वास्तविकता में गुलाब चवालीस सौ प्रकार के होते हैं, four thousand four hundred types of variety. और ये पूरे वर्ल्ड में रजिस्टर्ड गुलाब हैं, जिनमें से तैंतीस सौ प्रकार के गुलाब भारत देश में हैं, जो कि कलकत्ता की नर्सरी और बैंगलोर की नर्सरी ने प्रिजर्व करके रखे हैं व्यापारिक उद्देश्य से। उनमें से बाईस सौ प्रकार की गुलाब हम लोगों ने वो दोनों शहरों से मंगा के यहाँ पे लगाए हैं रिसर्च के लिए एक साइंटिफिक तरीके से। साइंटिफिक तरीके से मतलब हर एक देश का व्यक्ति इस पे बहुत रिसर्च करता है और इसका इन्वेंशन करता है। जैसे कि मैं अगर आपको दिखाऊं, आ, कोई सा खिला हुआ दिखेगा, ये वाला, okay let's come on this one, ये ये आ जाएगा, ठीक, this one, okay. सो आप पहले देखिए रोज़ का कलर, रोज़ का कलर है light, it's cream colour, light cream. Stainless steel इसका नाम दिया गया है, रजिस्टर्ड नाम है, ट्रेडमार्क जो सोसाइटी ऑफ अमेरिका ने किया हुआ रजिस्ट्रेशन। ये टॉम ने, टॉम के, टॉम नाम के वैज्ञानिक जो कि अमेरिका के वैज्ञानिक हैं, उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्होंने इसको बनाया हुआ और introduce in Australia by Swans nursery, Swans Brown private limited in 2000। और इसको सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया की एक नर्सरी ने इंट्रोड्यूस किया था। इसका जो, जो एसेंस ये कैसे बनाया वो हाइब्रिड ट्री। अब इसका मतलब क्या होता है, एक हाइब्रिड ट्री का पौधा और एक गुलाब के पराग को मिला के जो नया इन्वेंशन बनता है उसको स्टेनलेस स्टील नाम दे दिया गया है। सो, इस प्रकार से जैसे मैंने स्टेनलेस स्टील के बारे में बताया, तो आप अगर इस पे ध्यान दें तो हमने क्या किया है कि इस पे वीट मैट बिछाई हुई है जो कि 10 साल तक खरपतवार से हमें बचाएगी और गुलाब का नुकसान कम होगा। और हमने हर एक किस्म, किस्म के चार गुलाब रखे हैं। इसका एक महत्व है क्योंकि हम जो भी एग्रीकल्चर साइंटिस्ट स्टूडेंट है उनको बुला के इनकी कटिंग सिखाएंगे और इनसे ही पेड़ कैसे बनाए वो, वो इनको ट्रेनिंग देंगे। तो ये उसका लॉन्ग टर्म उद्देश्य है और उसके कारण आपको हर एक वैरायटी के एक चार वैरायटी मिलेगी। अगर एक कोई वैरायटी में किसी प्रकार की कोई भी बीमारी आई तो एटलीस्ट हमारे पास तीन वैरायटी या एक वैरायटी बचेगी टू रीग्रो it up. आप अगर ऐसे ही चलेंगे तो अब, अब आप इधर आएंगे तो ये अमेरिकन प्राइड है।
इसका नाम है अमेरिकन प्राइड। अमेरिकन प्राइड ये विलियम ने बनाई हुई है हाइब्रिड टी अगेन। लेकिन आप इसका कलर देखिए, अभी आपने लाइट गुलाबी देखा था, अब आप इसका कलर देखिए, यहाँ पे ये कलर बिल्कुल लाल हो गया है और ये अलग ही किस्म से खिला हुआ है। ये अंतर है हर एक पौधे में। यहाँ पे आपको हर एक पौधा यूनिक मिलेगा। टोटल 2200 प्रजातियाँ आपको मिलेंगी। आगे चलते हैं। अभी क्योंकि इसकी फ्लावरिंग आ रही है तो मैं चूज़ करूँगा कि जो स्पेशल वैरायटी है वो दिखा सकूँ। तो इसी क्रम में अगर आप इस तरफ देखें, छोटे-छोटे गुलाब खिले हुए हैं। ये देखिए, ये, ये मजोरियो फार, मजोरियो फॉर इनका नाम है, इनको नाम दिया गया है। ये इंग्लैंड के वैज्ञानिक ने बनाई है, हार्केनीस ने, और ये पॉलिनेथा करके परागकण हैं। अब आप इसकी, इसकी खूबसूरती देखिए, इसमें क्या होगा, इसमें गुच्छे में फूल आएंगे, लेकिन ये एक गुच्छे में 100 फूल भी हो जाते हैं। जब ये पीक में खिलता है तो 100 फूल आ जा-, आ जाते हैं। तो इसकी खूबसूरती देखिए, एक गुच्छे में 100 गुलाब के फूल। तो ये एक वैरायटी हो गई। इसी प्रकार से अगर आप नज़र डालेंगे तो <clears throat> आपको हर चार, हर, हर स्टेप में एक नया गुलाब दिखेगा। और जब ये सारे खिल जाते हैं तो इसकी खूबसूरती बहुत बढ़ जाती है और इसकी जो सुगंध होती है वो मन को बड़ी शांति देती है। जो हमारा कॉन्सेप्ट था उसमें हमने ये भी डिसाइड किया था, जब यहाँ के जो गाइड हैं वो बेचारे बेरोजगार रहते हैं ज़्यादातर, तो उनको हम सिखाएंगे कि यहाँ पे आप टूरिज्म लाएं और 10 रुपये टिकट पे सबको घुमाएं, और किसी को अगर फूल चाहिए तो 5 रुपये का एक फूल ले जाओ। ये हमारा कॉन्सेप्ट था, लेकिन कोविड के कारण ये हमारा उतना सक्सेस नहीं हो पाया, हमारी काफ़ी पूंजी भी लग गई। लेकिन अब जैसे मैं ये दिखा रहा हूँ, आज के दिन, क्यों गुलाब तो रोज़ खिलेंगे, आज के दिन इस पूरे गार्डन का राजा है ये, क्योंकि सबसे अच्छी अगर आप देखें, सबसे अच्छा कलर और इसका निखार सबसे अच्छा ये है। इसका नाम है टाइमलेस। ये bred by doctor Kent W Jerry, ये यूनाइटेड स्टेट मतलब अमेरिका के 1996 के पहले, क्योंकि ये रिकॉर्ड में नहीं मिला तो 1996 के पहले लिखा हुआ है। ये हाइब्रिड टी कंपोनेंट से ही बनाया हुआ है। तो ये हमारा उद्देश्य था कि हम हर दिन एक राजा डिक्लेयर करें। जैसे आ, वहाँ बोर्ड लगाएंगे उसमें कि आज गुलाब का राजा कौन है, तो आज के दिन का मेरे हिसाब से टाइमलेस आज का राजा है इस गार्डन का, क्योंकि इसने बहुत खूबसूरती से खिला हुआ है।
So, uh, guys, while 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 looking here, I just find out found out that there is there is one rose which is known as Behrupia, but it is bred by Indian Mr. Subroto Ghosh. So I would like to ask my good friend to say something about it in Bengali so that our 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 Calcutta, entire Calcutta public will understand it. What is the value we are preserving for entire India. Dada, please.
ওকে তো আজকের আমরা এসেছি যেখানে আহ, এই ফার্মে গোলাপের আহ, চাষ হয়। আহ, মোটামুটি বাইশশো আলাদা আলাদা রকমের গোলাপ এখানে আছে। আর আমি একটা খুব স্পেশাল গোলাপের পাশে দাঁড়িয়ে আছি যার নাম বহুরূপী। আহ, বহুরূপী উম, হ্যাঁ বহুরূপী।
Behrupia.
তো বহুরূপীর আহ, যে স্পেশাল গুণ হচ্ছে যে ফুলটা দেখছেন এখন গোলাপি আছে যে কোনো সময় এটা রং চেঞ্জ করে পুরো সাদা হয়ে যেতে পারে। তো এটা থেকে একটা আহ, রূপ বদলানোর যে কনসেপ্ট আছে সেটা কানেক্ট করা হয়েছে। দু হাজার সাতে সুব্রত ঘোষ ডক্টর সুব্রত ঘোষ মিস্টার সুব্রত ঘোষ এই আহ, ফুলটাকে উম, বানিয়েছেন। আহ, ইনি এই এখানে এবং পুরো পৃথিবীতে জিনোম টেকনোলজি আর হাইব্রিড প্রসেসিংয়ের মাধ্যমে নতুন নতুন গোলাপের আহ, চাষের আহ, যে আহ, পরম্পরা চলে আসছে তার মধ্যে এটা একটা অন্যতম ফার্ম বুন্দেলখণ্ডে এবং সেন্ট্রাল India তে এত বড় গোলাপের ফার্ম আর প্রায় নেই।
Khajuraho.
আহ, খাজুরাহোতে এটা এখন খাজুরাহোতে আছে তো এই।
Khajuraho. Khajuraho खजुराहो मैं हिंदी भाषी लोगों के लिए बोल देता हूँ खजुराहो जैसे कि विश्व प्रसिद्ध यूनेस्को के द्वारा डिक्लेयर्ड साइट है और इसलिए हम लोगों ने खजुराहो चूज़ किया है ताकि जब यहाँ पे केवल मंदिर है, मंदिर के अलावा और कुछ नहीं है, तो टूरिस्ट आता है तो बोर हो जाता है मंदिर देखने के बाद।
হ্যাঁ।
तो खजुराहो में हमने हर एक ब्रीड को रखा है। लकीली दादा हमारे साथ थे तो मैं कलकत्ता की पब्लिक को मैसेज देना चाहता था उनकी भाषा में ताकि वो ज़्यादा अच्छे से समझे। अब मैं अपनी भाषा में हिंदी भाषी लोगों को मैसेज देना चाहता हूँ कि ये हमारे कलकत्ता के साइंटिस्ट मिस्टर सुब्रतो घोष ने हाइब्रिड टी के माध्यम से इस गुलाब को बनाया है, जिसका नाम है बहरूपिया। बहरूपिया हिंदी शब्द है जो रूप बदल ले, जिनको हम आज की डेट में अ, <clears throat> जासूस बोलते हैं। जासूस जैसे अपनी एफ बी <laughs> अमेरिका की एफ बी आई हो गई, India की रॉ हो गई, तो बहरूपिया और जासूस एक ही होते हैं। ये बहरूपिया इसलिए है क्योंकि ये सफ़ेद, हल्का सफ़ेद होता जाता है, फिर लाल हो जाता है, फिर हल्का सफ़ेद होता जाता है। तो बहुत अच्छा प्रयास किया अपने भारतीय वैज्ञानिकों ने और हम इसको यहाँ प्रिजर्व कर रहे हैं और इसके और भी प्लांट बनाएंगे। Thank you.